इसे बनाने के लिए आपको नैट का कपड़ा, गोटा पटी का कपड़ा, पेस्टिंग, रिंग, स्टोंज, पेच, इन सब की जरुत होगी कलर कॉमिनेशन आप अपनी इछानुसार कोई भी ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो और इसी वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि आप किसी भी साइस की गोपाल जी के लिए पोशाक कैसे बना सकते हैं, कितना मेजरमेंट आपको लेना है और इसमें जो ये रिंग लगे हुए हैं ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बनाना सिखाऊंगी तो friends अगर आप ये पोशाक बनाना सीखना चाहते हैं तो बने रहें मेरे साथ वीडियो के स्टार्टिंग से एंड तक और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप से कहना चाहते हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस करके औल के बटन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नडिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फोलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो फ्रेंड्स देरीने करते वे वीडियो को स्टाट करते हैं और सीखते हैं ये बीटिफुल पोशाक बनाना तो देखें पैंड्स इस पोशाक को बनाने के लिए मैंने 11 इंच डाइमेटर का ये बेस तयार कर लिया है क्योंकि ये पोशाक में 6 नंबर के यांच के लिए बना रही हूं इसलिए इसका डाइमेटर मैंने 11 इंच लिया है और अगर आपके कानाजी का साइस ज्यादा या कम है तो आप इस measurement chart में अपने कानजी के size number के according diameter देख लें और base बना कर तयार कर लें इसमें मैंने body की लंबाई और चोड़ाई भी लिख दी है और कमर के लिए कितना निशान लगाना है वो भी मैंने इसमें लिख दिया है तो base बनानी की separate video मेरे चैनल पर पहले से ही uploaded है जिसका link आपको description box में मिल जाएगा आप उस video को check कर लें और base बनाना सीख लें अब हम पोशाक बनाना start करते हैं सबसे पहले हम अपने कानाजी के size number के according इस पर कमर का निशान लगाएंगे तो 6 नमबर के गानाजी के लिए 0.8 इंच का निशान लगाते हैं पहले हम इसको इस तरीके से fold कर लेंगे और एक बार ऐसे fold कर लेंगे और ऐसे fold करने के बाद यहाँ पर हमें निशान लगाना है अब इन तोनों निशानों को हम गोलाए करके आपस में विला लेंगे और इसी निशान पर cutting कर लेंगे यहाँ पर cutting करने के बाद अब हम इसको आगे की side से open कर लेंगे और यह देखे cutting करने के वज़े से यह खुल गया है तो हम इसको सिलाई लगाकर attach कर लेंगे तो यहां से यहां तक यहां से यहां तक और यहां से यहां तक हमें सिलाई लगा लेनी है चलिए लगा लेते हैं फिर बताते हां कि क्या करना है यह देखें यहां पर सिलाई लगाकर मैंने इसको attach कर लिया अब हम इसे decorate करेंगे, तो इसे decorate करने के लिए हम net के कपड़े में से 3 इंच लंबाई चोड़ाई के square piece कट कर लेंगे, तो चलिए cut कर लेते हैं, फिर बताते हैं कि क्या करना है, यह देखें मैंने या लो कलर की net में से square piece कट कर लिए हैं, अब हमें क्या करना है, इन में से एक piece स्टूहिस लेना है और तरीके से फोल करने के बाद यहां से द्लीं पूलड़ना सकीज़ों यहां से यहां यहां तक शला लगार इसको तैयार कर लेंगे हुआ हुआ हो jiż कर लेए तो इसी तरीके से हमें ये सभी पिशुषर तैयार कर लीने हैं looking कर लेते हैं फिर दिखाते हां कि क्या करना है तka माई आई सब माई कर लिरे हैं अब हम इन्हें अपने बेठेगा करेंगे इन पीसेज को लगाने से पहले हम इस पूरे राउंड को टीशुरी बन लगाकर लोग कर लेंगे यह मैंने सिल्वर कलर का टीशुरी बन लिया है यह देखे किस तरीके से ल loaf करना है इस तरीके से यहां पर रखेंगे और एसे फॉald कर लेंगे और इसे फॉ achieving करते हुए यहां किनारी किनारी लचा कर oven को हम लो कर लेंगे और लोग करने के बाद ये पीस अटेच करेंगे जब ये लोग हो जाएगा तो हम इसके नीचे इस तरीके से इस पीस को रखेंगे और यहाँ पर सिलाय लगा लेंगे फिर इसके ब्राबर में दूसरा पीस रखेंगे और फिर से सिलाय लगा लेंगे इसी तरीके से पूरे रा तो नेफल लगाने के लिए हम नैट के कपड़े में से पट्टी कट कर लेंगे जिसकी लंबाई जितना हमारा ये पोर्शन है उसमें एक इंच प्लस करके लेंगे और चोड़ाई धाई इंच लेंगे तो चलिए कर लेते हैं फिर बताते हैं कि क्या करना है यह देखे मैंने प पर इसको अटेच कर दिया अब हम इसको सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद सीधा करने के बाद यह जो एक्स्ट्रा पोर्शन है इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और एक बार ऐसे फोल्ड कर लेंगे इसको और यहां पर बीच में डोरी रखेंगे इस तरीके से डोली रखने के बाद इसको ऐसे फोल्ड करके किनारे किनारे सिलाय लगा कर ये नेफा बना कर तयार कर देंगे इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे और किनारे किनारे सिलाय लगाते जाएंगे तो चलिए कर लेते हैं फिर पताते हैं क्या करना है तो यह देखे फैंट्स मैंने यहां पढ़नेफा लगा कर इसको तियार कर लिया है अब हम इसे और डेकुरेट करने के लिए कुछ रिंग तियार करेंगे तो रिंग बनाने के लिए हमें चाहिएगा एक रिंग और अगर आपके पास इस टाइप का रिंग नहीं है तो आप ब इसके बाद चाहिएगी हमें एक प्लाई की उन मैंने उस उन को पांच पोर्शन लेकर इस तरीके से एक साथ ले लिया है यह देखिए अब हमें क्या करना है इसको इस तरीके से डबल करना है ऐसे डबल करने के बाद हम इसके अंदर से इस तरीके से इसको बाहर निका यानि कि एक तरह की नॉट हमें याँ पर लगानी है अब टाइटली धागे को इस तरीके से खीच लेंगे यह दागा इस तरीके से हमने इसमें जॉइंट कर लिया और जॉइंट करने के बाद हम यह पूरी उन इसके ऊपर लपेट देंगे थोड़ा फैलाते हुवे लपेटेंगे यह देखे इस तरीके से लपेटने के बाद अब हम यहां पर इसको पेस्ट कर देंगे अलका सा गुलू लगाएंगे बिलकुल और इसको अच्छे से यहां पर पेस्ट कर देंगे आसे अब हमें क्या करना है इसके ऊपर गोटा लगाना है तो यह मैंने बारिक गोटा लिया है इसके ऊपर हम इस तरीके से इसको लगाएंगे अले इसे भी हम किनारे से पेस्ट कर लेते हैं इसके ऊपर इस तरीके से हमें इस पर लपेट देना है इसको तो यह बहुत सुन्दर डेकोरेशन आइटम बन जाएगा आप इनको किसी भी चीज में यूज कर सकते हैं कोई भी चीज जैकोरेट करने के लिए यूज कर सकते हैं और बनाना भी डिफिकल्ट नहीं है देखे बहुत इसली यह बन करते यार हो गया है यहाँ पर आकर फिर से हम इसको पेस्ट कर देंगे इसी तरिके के हमें काफी सारे रिंग बना लेने है और डिफ़ेंट डिफरेंट कर और के बनाने हैं तो चलिए बना लेते हैं फिर बताते आंगे क्या करना है तो यह देखे फैंट्स मैंने काफी सारे रिंग बना लिये हैं अब हम इन्हें अपनी बेस पर लगाएंगे देखें किस तरीके से लगाना है इस तरीके से बराबर बराबर रखते हुए पूरे राउंड पर हमें इनको पेस्ट कर देना है तो चलिए कर लेते हैं इनको यहां पर लगाने के बाद अब हम यहां पर यह रैड क्लर के स्टोन लगाएंगे इस तरीके से यहां पर इस तरीके से यहां पर इसको में लगा देना है हम पहले थोड़ा सा गुलू लगा लेते हैं इसको यहां पर लगाने के बाद अब हम इस पर यह पेच लगाएंगे बहुत इजी है फ्रेंट्स इन पेच को बनाना अगर आप कहेंगे तो मैं इनको बनाना भी आपको सिखा दूँगी यहां पर इनको लगाना है यह देखे इस तरीके से तो चलिए लगा लेते हैं पेच यहां पर लगाने के बाद मैंने इसको छोटे-छोटे स्टोंस लगा कर डेकोरेट भी कर दिया है इस तरह से एक घेर बनकर तयार हो गया है अब हम इसकी बोडी बनाएंगे बोडी बनाने के लिए मैंने गोटा पटी के कपड़े में से एक पटी कट कर ली है और इसके पीछे पेपर पेस्टिंग पेस्ट कर दिया है आप भी मेजरमेंट चाट में अपने कानाजी के साइज नंबर के अकोर्डिंग बोडी के लमबाय उठ चोड़ाई देख लें और ये पटी कट कर लें अब हमें क्या करना है इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और एक बार ऐसे फोल्ड कर लेना है ऐसे फोल्ड करने के बाद यहां से हम इसको तिर्चा कट करेंगे इस तरीके से तिर्चा कट करने के बाद यहां पर हमें इसकी नैक कट करनी है नैक ना तो जादे चोटी कट करनी है और ना जादे बड़ी इस तरीके से यह देखे अब हम इसको एक साइड से ओपन कर लेंगे और हलकी हलकी गोलाई दोना साइड कर देंगे इस तरह के से बोड़ी की कटिंग करने के बाद अब हम इसको अस्तर की कपड़े के उपर अटेच करेंगे यह मैंने सेम साइज के अस्तर की कपड़े की पट्टी कट कर ली है इसके उपर हम इसको उल्टा करके ऐसे रखेंगे और ऐसे रखने के बाद यहां से सलाय लगाना स्टार्ट करेंगे यहां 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 और यहां पर हम इसको सलाय लगाकर अटेच कर लेंगे और फिर इसको सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद तीन साइटी श्रीबन लगा कर लेंगे और बादने के लिए डोरी लगा देंगे चलिए तो कर लेते हैं तो देखे फ्रेंट्स मैंने अस्तर के कपड़े के उपर अटेच करने के बाद इसको सीधा कर लिया और सीधा करने के बाद तीन साइट टिश्री बन लगाकर इसको लोग कर लिया है और बांदने के लिए डोरी भी लगा दिये इस तरह से यह बोड़ी बनकर तयार हो गई है तो फ्रेंड्स यह पोशाक बनकर तयार है आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको यह पोशाक और मेरे सिखाने का तरीका कैसा लगा वीडियो अगर पसंद आए और आपके लिए थोड़ी भी यूजफुल रही हो तो वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंट प्रेंट प तब तक के लिए कीप कीरेटिंग एड कीप स्माइलिंग